नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK job alert में। इस चैनल पे आपको रोज़ाना गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं आज की ताज़ा अपडेट। दोस्तों, हरियाणा में ऑल कॉलेजेस में यूजी के एडमिशन के रिगार्डिंग लेटेस्ट अपडेट्स आई है, जिसके अंदर उन्होंने यूजी के एडमिशन के रिगार्डिंग शेड्यूल चेंज हो चुका है। तो इस वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको यूजी के एडमिशन के चेंज शेड्यूल के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना समय वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये आप देख सकते हो हम उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आए हुए हैं। ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट आप देख सकते हो D H E admissions dot N I C dot in. ठीक है जी, तो ये आपका ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल आपका department of higher education Haryana का। तो अब बात करते हैं आपका, ये आप जैसे इसको साइट को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ये आप देख सकते हो application form for UG courses जो आपके चल रहे थे आपके सात सितंबर से स्टार्ट थे और लास्ट डेट थी आपकी चौबीस सितंबर जो दो हज़ार बीस। अब आपको पता है कि आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट लग चुकी थी, जिसके रिगार्डिंग मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड करवाई थी। ठीक है जी, जितने भी हरियाणा में ऑल कॉलेज हैं उनकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट लग चुकी थी और उसके फीस से रिलेटेड भी आपके वीडियो बनाई थी भी आपको कैसे फीस ऑनलाइन सबमिट करवानी है। तो अब आप देख सकते हो लेटेस्ट अपडेट ये आई आपकी जो अब सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन है, अब आपकी एक अक्टूबर से आठ अक्टूबर तक आप फीस को ऑनलाइन सबमिट करवा सकते हो। ठीक है जी, पहले आपकी पाँच अक्टूबर आपके लास्ट डेट दी हुई थी और छः अक्टूबर को आपको की सेकंड मेरिट लिस्ट लगनी थी, जिससे कि आपका शेड्यूल अब चेंज हो चुका है। तो ये अब लेटेस्ट अपडेट्स आई थी और नेक्स्ट सारी डेट्स अब चेंज हो चुकी है। तो इसमें हम देख लेते हैं, जैसे आप यहाँ पे देख आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट लगी थी एक अक्टूबर को। ठीक है जी, और आपको फीस सबमिट करवानी थी ऑनलाइन एक अक्टूबर से अब आठ अक्टूबर तक आप फीस को ऑनलाइन सबमिट करवा सकते हो। ठीक है जी, थर्ड बात करते हैं आपकी डिस्प्ले सेकंड मेरिट लिस्ट लगेगी आपकी दस अक्टूबर को, यानी कि आपको शनिवार को सेकंड मेरिट लिस्ट लगेगी। और अब मेरिट लिस्ट लगने के बाद में सबमिशन ऑफ फीस आपकी रहेगी दस अक्टूबर से बारह अक्टूबर, यानी कि आपके दो दिन के बीच में आपको फीस सबमिट करवानी पड़ेगी। उसके बाद में डिस्प्ले ऑफ वैकेंट सीट, यानी कि फर्स्ट और सेकंड मेरिट लिस्ट के बाद में जो सीट वैकेंट रह जाएगी उसका डिस्प्ले ऑफ वैकेंट सीट आपकी लग रही है साइट पे तेरह अक्टूबर दो हज़ार बीस को।
वैकेंट सीट लगने के बाद में, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देखते हैं reopening of admission portal for registration toward open merit list counselling and editing of course college by the remaining applicant who did not get admission in first and second merit list, जो कि आपकी क्लोजिंग डेट रहेगी फिर 18 अक्टूबर 2020 को। इसका सीधा सीधा दोस्तों मतलब ये हुआ कि जो कैंडिडेट फर्स्ट और सेकंड मेरिट लिस्ट में एडमिशन नहीं ले पाए थे तो उनके लिए भी चांस दिया जाएगा, रीओपन हो गए एडमिशन फॉर्म, ठीक है जी। तो ये आप चेक कर सकते हो। और फिर उसकी लास्ट डेट रहेगी 13 अक्टूबर से 18 अक्टूबर 2020। नेक्स्ट देखते हैं online document verification for open merit list, वो लगेगी आपका 14 अक्टूबर से 21 अक्टूबर 2020 में, ठीक है जी। जो रिमेनिंग कैंडिडेट है जो एडमिशन नहीं ले पाए थे, जिसके फॉर्म में कोई गलती थी, ये आप दे सकते हो, ठीक है जी। तो वो अपने कोर्स के रिगार्डिंग एडिटिंग करवा सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट, आप देख सकते हो prepare preparation of first merit list of low left over seat, यानी कि जो सीट्स बाकी रह जाएंगी, ठीक है जी, उससे रिगार्ड इसके रिगार्डिंग आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट लगेगी 22 अक्टूबर को और डिस्प्ले होगी आपकी 23 अक्टूबर को और सबमिशन फीस सबमिट करवानी है आपको विदाउट लेट फीस, ठीक है जी। विदाउट लेट फीस रहेगी आपकी 23 अक्टूबर से 26 अक्टूबर 2020 तक। नेक्स्ट आपकी फिर preparation of second merit list, अगर सीट बच गई तो, ठीक है जी, लेफ्ट ओवर सीट अगर सीट कॉलेजों में बच गई तो फिर आपकी सेकंड ओपन मेरिट लिस्ट आएगी जो कि आपकी लगी 27 अक्टूबर को, ठीक है जी। लिस्ट लगने के बाद में आपकी ये देख सकते हो सेकंड ओपन 28 अक्टूबर डेट दे रखी है और नेक्स्ट आप submission of late without late fees आपकी रहेगी 28 अक्टूबर से 30 अक्टूबर, ठीक है जी। तो इस तरह से आप देख सकते हो आपका सारा शेड्यूल फर्स्ट काउंसलिंग के बाद में सारा चेंज हो चुका है, ठीक है जी। तो जिन मेरे कैंडिडेट ने जिनका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आ चुका है उन्होंने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो वो एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है जी। तो ये आप दे सकते हैं। और जिन मेरे कैंडिडेट को अभी तक इसके बारे में डिटेल नहीं पता है तो वो इसे अपना यार दोस्तों मित्रों के साथ इसे शेयर कर सकते हैं, ठीक है जी। और सेकंड आपकी मेरिट लिस्ट लगेगी अब 10 अक्टूबर यानी कि शनिवार को। तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप इस लेटेस्ट यूजी के एडमिशन के शेड्यूल के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकेंगे। और साथ ही साथ में आप अपनी सेकंड ऑनलाइन काउंसलिंग का भी लिस्ट इस इस साइट के द्वारा आप चेक कर सकेंगे, ठीक है जी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।